असलाम अलेकुम मेरे भाईयों और भेनों मैं हूं सलमान मलेक और आप लोग देख रहे हैं जी एस वर्ल्ड दोस्तों आज की वीडियो जो है वो इतनी जादा पावरफुल वीडियो है पित्थे की पत्री के बारे में जो पत्री वगेरा होती है उसको कैसे करके निकाला अब लोगों से गुदारिश करना जाते हैं हम लोग फिर वीडियो को एडिट करते हैं और वजीफे अच्छे अप्लोड रोज़ाना हम करते रहते हैं तो आप लोगों से गुदारिश है कि अभी तक अगर आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी रह्मान रहीम तो दोस्तों जो पित्ते में जो पत्री जो होती है उसका इलाज ये है जिस किसी के भी पत्री हो तो वो ये इलाज खुद करे ये नहीं कि किसी और से करवा ले आपको खुद करना है बहुती छोटा ता इलाज है ये आप आसानी से कर सकते हो तो आप जैसा के स्क्रीन पे देख रहे हैं अल्लाहु ला इलहा इल्लाहु वलहयुलकयूम एक बार फिर से सुन लीजिए स्क्रीन पे देख लीजिए हिंदी में आपके समझ में आ जाएगी इसलिए हम हिंदी लिफते हैं तर लोगों के समझ में आजा है देखी एखिए नहां लां इलाहि Character के भलाहिन कियों एखिए पहली आयत है क्याम लएगर पर बर्योचा करो इसमें बहुत ही पावर्फिल वजीवह एएग आपको ایک बार सुबह में एक खाली गिलास ले लेना है आपको उसमें पानी भरना है यानि के एक पानी का गिलास ले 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 उस पे सुबह में नहार मूँ यानि के कुछ खाने से पहले आप जब सो के उठे तो पहले आप एक गिलास ले ले पानी का उसमें आप एक बार ये पढ़ना है आपको अल्लाहुलाइलाहुलहुलहुलकयूम और आपको उस पे दम करना है पानी पे और पानी पे दम करके उसको पी लेना है इसमें नहीं दूरुदेबग पढ़ना है नहीं कुछ भी पढ़ना है सिर्फ इतना ही पढ़ना है Allah la ilaha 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 huul hayu al какойм ये आपको बढ़ना है और इसमें जो है दूसरी जीजिस क्या यही आपको सेम शाम को करना है लेकिन शाम को खाना खाने के बाद यानि के सोने से पहले आपको ये करना है फिर से एक गलास लीना है उसमें पानी बरना है फिर उस पर बढ़ना है अल्लाहुला इल्लाहुलहयुलगयुम और उस पर दम कर देना है और उसको पी लेना है ये अमल आपको रोधाना करना है एक दिन का भी गैप नहीं होना चाहिए आप इसको भूले ना तो इसको एक दिन का भी गैप ना दे और ये लगातार 40 दिन करना है अगर आपने ये 40 दिन कर लिया तो मैं इसकी गारंटी लेता हूँ इंशालला इसमें इतनी ता कहते है आपकी पत्री निकल जाएगी पित्ते की पत्री का जिसका कोई इलाज नहीं है उसका ये इलाज है आप इसको कीजिए एक बार फिर से सुन लीजी आपको क्या पढ़ना है सबी हर मुसल्मान के ये याद होगी तो मैं आप लोगों से गुजारिश करता हूँ जिसको याद नहीं है वो इसक्रीन पे देख ले अल्लाहु लाइलाह इल्लाहु वल्हयूल कयूम ये आपको पढ़ना है चलिए दोस्तो आज का वीडियो इतना ही था ये अमल करें इंशाललाह आपकी पत्री निकल जाएगी तो अभी तक अगर आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और हमारी वीडियो से आपको फाइदा होता है अभी पत्रीयू को अभी सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज्यादा से ज्चर्दा शेयर करें जितना हो सके इसको शेयर करें वाटसअ, फेस्बुक किल रजगा इसको शेयर करें दौाउं में याद रखें दोस्तों मिलते हैं इंशालले एक नई वीडियो के साथ मैं हूं सल्मान मलिक अल्लाहाफेज